हेलो फ्रेंट स्वागते आपका हमारे चैनल एमजे स्टार एजुकेशन में फ्रेंट सरेले एलपी कंडीरेट के लिए एक और बड़ी अपडेट आ रही है नौट सेंटर एलवे से फाइनली नौट सेंटर एलवे के अंदर जो है प्रयागरा जासी और आगरा डिविजन के चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दिए ताकि उन्हें भी परपल की न्यूज मिलती रहे तो फ्रेंट के तरफ तो फ्रेंट आप देख सकते अभी मैं हूं नोट सेंटर रेलवे के अफिसल साइट पर फ्रेंट जब आप इसमें आगरा डिविजन के अं एक्टिव तिया गये यहां पर देख सकते ट्रेंटिव एटीशी कानपूर और यहां पर फ्रेंट्स ट्रेंटिव ऑफ एलपी कंडिड़ेट आगरा डिविजन जो जारी कर दिया गया जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको एक पीडियोप जो डाउनलोड हो जाईगी तो आप देख सकते अपनी पीडियोप डाउनलोड हो चुकिए और यहां पर देख सकते फ्रेंट्स विछे साएक लोको पाइलट विद्दूत के अभ्यातियों के लिए प्रारंभिक प्रसिक्षन के संबंद में और यहां पर फ्रेंट्स जो एलपी कंडिड़ेट के लिए के 20 कंडिड़ेट जासी के और 20 कंडिड़ेट आगरा के रहने वाले टोटल 80 कंडिड़ेट की जोए प्रतेक बेज बनाई गई है और प्रतेक के अंदर प्रेंट्स चालीस जासी से 20 और आगरा से 20 कंडिड़ेट लिए गए और यह जो ट्रेनिंग है आपकी वह 29-6 2021 तक चल होगी ट्रेनिंग और यहाँ से 20फ़ेकडर कराईल मास्क साथ के बोटल बानी की बोट फट्रीक पानी की बोटल इतियादी पर शालो रहेगा जो यहां पर मेंशन किया हुआ है तो फ्रेंट्स आप यहां पर देख सकते हो तो फ्रेंट्स अब चलते हैं अपने दूसरी अपडेट के तरफ जो आग्रा डिविजन के एलपी ट्रेनिंग के रिगाडिंग थी तो चलते हैं फ्रेंट्स ओफिस्यल वेबसाइट के तरफ तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं यहां पर जो आग्रा डिविजन के एलपी कंडिडेट हैं उनकी ट्रेनिंग जारी कर दिया गए यहां पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको पीडिएप जो डाउनलोड हो जाएगी तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं अपनी डिवी और ट्रेनिंग लेटर के लिए जो यहां पर मैंशन किया हुआ यहां पर देख सकते हैं आग्रा डिविजन वाले जो केंडी रेट है उनका जो है डिवी एंड ट्रेनिंग लेटर जो है वह अठाइस नो दो जार बीस को यहां पर बताया गया है रिपोर्ट करने के साथ एक अंदर यहां पर नीचा होगे तो 21-10 के बाद 9-11 को दुबारा इस्टार्ट के जाएगा फिर 10-11 तक यह चलने वाला है टोटल यहां पर साइट केंडी रेट है आप यहां पर देख सकते हैं चोटी सी अपडेट नोर सेंटर रेलवे के प्रयागराज जासी और नेक्स्ट अपडेट के साथ आज कल इतना ही थैंक्स वर वोचिंग जय ही जय भारत